Hello everyone, this is Ayush, you watching Quality Speaks. NEET 2024 का ये जो स्कैम हुआ, ये पहले पेपर लीक होना, फिर री नीट होना, ग्रेस मार्क्स का स्कैम, इन सब चक्करों की वजह से एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क सामने आ जाता है कि NEET 2025 कैसा होगा। बहुत सारे news articles, YouTube videos already बन चुकी हैं इन सब टॉपिक्स पे, एंड थोड़ी सी आउट ऑफ क्यूरियोसिटी या थोड़ी बहुत डाउट आपको इसमें से हो सकता है, ये लाजमी है। बट वो नीट एस्पिरेंट्स जो बहुत पैनिक है, बहुत परेशान है, मेरे कुछ बैच के स्टूडेंट्स जो कह रहे सर मेरे से पढ़ाई नहीं हो पा रही, सर क्लैरिटी नहीं मिल पा रही, समझ नहीं आ रहा कैसा दो अटेम्प्ट होगा, Out of NCERT तो नहीं आ जाएगा, सर इतनी टेंशन हो रही है, कब क्लैरिटी आएगी, कब पढ़ाई करने बैठेंगे, सर समझ में नहीं आ रहा है। सर दोस्त, अगर आप इस कैटेगरी ऑफ नीट एस्पिरेंट्स में आते हो तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपको सर्टिफाइड बेवकूफ का टैग मिल चुका है, क्योंकि इन सवालों का जो रोल है आपकी प्रिपरेशन में केवल 2% है। 98% रोल आपकी प्रिपरेशन में इन बात का है कि तुमसे सवाल बनते हैं कि नहीं बनते हैं, इन दो उंगलियों से क्वेश्चन सॉल्व होते हैं कि नहीं होते हैं, बायोलॉजी की एनसीईआरटीज की जो लाइन है रटी है कि नहीं रटी है, फिजिक्स के जैसे न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स देखते हो फॉर्मूला क्लिक करता है कि नहीं करता है, केमिस्ट्री की नेम्ड ऑर्गेनिक रिएक्शंस याद है कि नहीं याद है। अगर ये सब चीजें याद नहीं है तो बैठे रहो, इन क्वेश्चंस में डील करते रहो और अपना समय बर्बाद करते रहो और कहते रहो यार मेरे से नीट क्रैक ही नहीं हो रहा, नीट क्रैक ही नहीं हो रहा। मैं इस वीडियो में ये सारे पॉइंट्स डिस्कस करूंगा, बट आपको पता होना चाहिए जिस एस्पिरेंट से सवाल बनते हैं, जिस एस्पिरेंट की प्रिपरेशन अच्छी है, उनको इस बात का डर ही नहीं है, वो कैसे भी पेपर आ जाए वो क्रैक करके आएंगे, सेलेक्ट होके रहेंगे। फर्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, अगर online pattern होता है तो ये पेपर को इजी बना देगा। ओएमआर में फिलिंग में दिक्कत नहीं होगी, ओएमआर स्ट्रेटेजी, बबलिंग स्ट्रेटेजी देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, easy to change the answer. एक बार ऑप्शन ए चेक कर लिया, बाद में वापस बी कर सकते हो, बहुत ईजी रहेगा और आपका माइंड एडजस्ट कर लेगा from offline to online in maximum 15 days. तुम 15 दिन बैठोगे, 15 दिन बैठोगे ऑफलाइन से online mode में आपका दिमाग शिफ्ट हो जाएगा। सर आप कैसे कह सकते हो? क्योंकि ये मैंने खुद किया है। मैंने जेई 2018 में दिया था ऑफलाइन पेपर, फिर जेई 2019 में ड्रॉपर के तौर पे दिया था, वो online paper था। 15 दिन के अंदर पूरा माइंड एडजस्ट हो गया था, कोई दिक्कत नहीं हुई थी। फिर नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट यही है बाबू, मार्क्स आपके तभी आएंगे जब आपसे सवाल बनेंगे, वरना आप इन चीजों में परेशान होते रहो, कोई फर्क नहीं पड़ता। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, अगर दो अटेम्प्ट होते हैं लेट से, ठीक है, फिर भी आपके लिए बेटर ही रहेगा। दो अटेम्प्ट होते हैं तो आपको जो एग्जाम डे प्रेशर है, बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिनकी प्रिपरेशन होती अच्छी है बट एग्जाम दिन है, अगर ये एग्जाम बर्बाद तो पूरा एक साल बर्बा-, बर्बाद हो जाएगा, एक साल चला जाएगा, उस एग्जाम प्रेशर में आके वो पैनिक कर जाते हैं। तो अच्छा ही रहेगा अगर आपके पास दो अटेम्प्ट रहेंगे लेट से, तो अच्छा है कि आपको लगेगा कि कोई बात नहीं, अगर मेरा एग्जाम खराब भी हो गया तो एक और अटेम्प्ट मेरे पास है। और जब भी दो अटेम्प्ट होते हैं तो हमेशा बेस्ट ऑफ टू हमेशा सेलेक्ट किया जाता है, तो और अच्छी बात है, आपकी बेस्ट परफॉर्मेंस जज करी जाएगी, तो it will be good for you, बढ़िया रहेगा। बट एट द एंड बेटा मार्क्स आपके तभी आएंगे जब आपसे क्वेश्चन बनेंगे, बेस्ट अटेम्प्ट का भी कोई फायदा नहीं रहेगा जब तुमसे सवाल ही नहीं बनते।
नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, अगर पेपर बहुत टफ आ गया, बहुत टफ का मतलब क्या, क्या जे एडवांस को लेवल फाड़ देगा, क्या यूपीएससी का लेवल फाड़ देगा? नहीं। Very tough का मतलब 50% पेपर थोड़ा सा जेईई मेंस जैसा हो जाएगा, 50% जेईई मेंस जैसा होगा, बट रहेगा एनसीईआरटी बेस्ड ही, रहेगा एनसीईआरटी बेस्ड ही, बट आपके लिए फायदा ही होगा। अगर आप एक सीरियस स्टूडेंट, आपके लिए फायदा होगा, कट ऑफ लो रहेगा, students will real knowledge will solve. जो दो महीना तीन महीना जो वन शॉट देख के लोग मार्क्स ले आते हैं वो पॉसिबिलिटी नहीं रहेगी, जो साल भर मेहनत कर रहे हैं उनके मार्क्स आएंगे, और still it will be NCERT based रहेगा, वो एनसीईआरटी बेस्ड ही, कोई नई किताबों से तो आ नहीं जाएगा, मॉरिसन बॉयड या कोई पीटर हाइक्स इस कोई इनसे तो क्वेश्चंस आ नहीं जाएंगे। और एट द एंड आपके मार्क्स बेटा तभी आएंगे जब आपसे क्वेश्चंस बनेंगे। इन सब का रोल सिर्फ दो परसेंट है। तुम सवाल बनाने सीख जाओ, उसके बाद तुम्हें जितनी पंचायत करनी है तुम करो, कोई दिक्कत नहीं। लाइव देखो, न्यूज देखो, तुम बस एक चीज सीख लो, क्वेश्चन देख के तुरंत सवाल बनाने की आदत डाल लो। फिर नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, अगर Out of NCERT आ गया तो क्या करेंगे सर? भाई Out of NCERT maximum दस क्वेश्चन आ जाएंगे, दो फिजिक्स से, दो केमिस्ट्री से और मान लो छह बायो से आ गए, मतलब टोटल चालीस मार्क्स का कंटेंट Out of NCERT आ सकता है मैक्सिमम। आप क्या कर सकते हो, आप भैया थोड़ा सा ओल्ड एनसीईआरटी को ज्यादा रिफर करो, जो चैप्टर्स कोर्स में है उन चैप्टर्स का ओल्ड एनसीईआरटी रिफर करो। ऑप्शन एलिमिनेशन से बहुत क्वेश्चंस हो जाते हैं, बहुत सारे पेपर, बहुत सारे क्वेश्चंस Out of NCERT होते हैं, बट अगर तुम ऑप्शंस को एलिमिनेट कर लोगे ना तो तुम फिर भी सॉल्व कर लोगे। या फिर तुम उन दस क्वेश्चन को छोड़ दो, उन दस क्वेश्चन की टेंशन मत लो, आप पहले सिक्स एट्टी मार्क्स में तो फोकस करो सात सौ बीस में से। ये तो मैंने मैक्सिमम माना दस क्वेश्चन हो जाएंगे, उन दस क्वेश्चन को भी गोली मारो, तुम छह सौ अस्सी मार्क्स ला पा रहे हो कि नहीं ला पा रहे हो, उतनी तो हम पहले बुद्धि ले आए, उतना तो पहले प्रैक्टिस कर लें, तो आपके सिक्स एट्टी मार्क्स तो कैसे बनेंगे जब आपसे क्वेश्चन सॉल्व होंगे। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं दोस्त, कमेंट कर देना डॉक्टर सामने अपना नाम, अगर मेरा नाम आयुष है तो लिख दूंगा डॉक्टर आयुष इनकमिंग। अगर आप एक वाकई सीरियस एस्पिरेंट हो, I want कि तुम कमेंट सेक्शन को भर दो। मैं जानना चाहता हूं, जब तुम्हें लगता है, जब तुम पैनिक होते हो, जब तुम्हें लगता है कि करें ना करें, बस एक बार अपने नाम के सामने डॉक्टर रखो, अगर हिट करता है तो पढ़ाई स्टार्ट कर दो। अगर नहीं लगता डॉक्टर के सामने अपना नाम लगाएगा, मैं अपना नाम रख रहा हूं आयुष, अगर मेरे को हिट नहीं करता तो नहीं बनूंगा डॉक्टर। ट्राई करके देखो, कमेंट सेक्शन में डॉक्टर के सामने अपना नाम इनकमिंग लिखो कि पता चले कि you are incoming, incoming future doctor आप हो। अगर आप हो कमेंट करो, कमेंट सेक्शन भरो, कमेंट सेक्शन भरो। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, EKLAVYA 2.0 स्पेशल प्राइस 3799 में आपको मिल रहा है। थर्ड जुलाई तक ही इसकी लास्ट डेट है, जल्दी से एनरोल कर लीजिए। बैच स्टार्ट हो रहा है, शानदार असरदार बैच जिसमें तीन बार फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो पढ़ाया जाएगा। मैं आपको थोड़ा सा डिटेल दे देता हूं इस बैच के बारे में। आठ जुलाई से बैच स्टार्ट हो रहा है, तीन फेजेस में बटा हुआ है, तीनों बार पढ़ाया जाएगा फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो अलग अलग अंदाज में। फेज वन आठ जुलाई से इकतीस जनवरी में, इकतीस जनवरी तक चलेगा।
इसमें डिटेल में लेक्चर्स करवाए जाएंगे फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो के, फिर एनसीईआरटी मॉड्यूल्स जो कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट अभी अब आपको नहीं दे रहा है, ठीक है। पूरा एनसीईआरटी के सारे question, index question, back exercise, NCERT exemplar, MCQ format में खुद बना बना के आप लोग के लिए मॉड्यूल बनाया है। ऐसा मॉड्यूल कहीं नहीं मिलेगा क्योंकि ये खुद का सेल्फ मेड मॉड्यूल है। उसके साथ आपको मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन मिलेंगे। जितने भी टॉपर्स एकलव्यंस जो टॉपर टॉप इंस्टीट्यूट्स में अभी जा रहे हैं, इस साल जो जाने वाले हैं, सबने एमईक्यू सॉल्व करे थे। मंथली टेस्ट जो भी मंथ में पढ़ाया जाएगा उसके मंथ के एंड में उसका टेस्ट लिया जाएगा और अगर अच्छा परफॉर्म किया तो रैंकर्स बैच में डाला जाएगा। मंथ में अच्छा परफॉर्म करो, अपनी क्रेडिबिलिटी दिखाओ, हम आपको स्पेशल अटेंशन देंगे। उसके बाद फेज टू स्टार्ट होगा फर्स्ट फरवरी से थर्टी फर्स्ट मार्च। वापस से हम क्या करेंगे, चैप्टर वाइज चैप्टर वाइज सारे नीट पीवाईक्यूज करेंगे, फिर जेई पीवाईक्यूज करेंगे, क्वेश्चंस के थ्रू रिवीजन करेंगे। आपने नोट्स बना लिए, सारे थ्योरी लिख दी, अब वापस से नोट्स और थ्योरी दोबारा करवाई नहीं जाएगी। और आप लोग का एनसीईआरटी बेस्ड चैप्टर टेस्ट भी लिया जाएगा ताकि आपका पूरा चैप्टर रिवाइज हो जाए, सारे कॉन्सेप्ट्स कवर हो जाए। जब ये प्रिपरेशन हो गई फिर फेज थ्री आएगा। फेज थ्री के लिए क्या करना है, फर्स्ट अप्रैल से फोर्थ में आखिरी महीने में फाइनल एनसीईआरटी रिवीजन करवाया जाएगा। मैं एनसीईआरटी फिजिक्स पकड़ूंगा, अंजलि मैम एनसीईआरटी केमिस्ट्री, आपके Hrithik sir NCERT biology. Pure NCERT से 2160 मतलब 720 क्वेश्चंस पर सब्जेक्ट, 720 फिजिक्स, 720 केमिस्ट्री, 720 bio, 720 questions, conceptual questions only from NCERT करवा दिए जाएंगे ताकि पूरे एनसीईआरटी आपकी रिवाइज हो जाए। और इसी के साथ साथ आप कैसे ये सब अच्छे से कर पाओ उसके लिए हम जिम्मेदारी ले रहे हैं। वीकली मेंटोरशिप रहेगी और उसके साथ साथ आपको एक एकेडमिक काउंसलर भी मिलेगा जो हर दो हफ्ते बाद आपको कॉल करता रहेगा और आपसे पूछता रहेगा, आपकी अपडेट लेता रहेगा कि लेक्चर्स देख रहे हो, मॉड्यूल कर रहे हो, होमवर्क हो रहा है, दिक्कत तो नहीं आ रही है, ये सारी चीजें आप बताते रहना, ये सारी बातें मेरे तक पहुंचती रहेंगी डायरेक्टली। फटाफट एनरोल कर लो, थर्ड जुलाई के बाद ये ऑफर फिर नहीं रहेगा। सबसे लोएस्ट प्राइस है एंड गारंटीड सिलेक्शन है, सारा क्योस हट जाएगा, सिलेक्शन आपके हाथों में। Thank you so much.